नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Vijay Bahadur आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जो लोग मेरा चैनल पहली बार देख रहे हों और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किए हों तो मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरे अगले जितने भी वीडियो आएँ उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं एक ऐसी मेडिसिन के बारे में जो महिलाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है, महिलाओं के विभिन्न रोगों में बहुत अच्छा काम करती है, जिसका नाम है actaea racemosa. इसको सिमिस्फ्यूगा भी कहते हैं। तो आज मैं इसके कुछ खास लक्षणों के बारे में बात करूंगा जो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है, इसलिए प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, अमेरिका के एक प्रकार के वृक्ष से इसका टिंचर तैयार होता है और इसका पहला मानसिक लक्षण है रोगी लगातार सुस्त पड़ा रहता है, उसे नींद नहीं आती है, रोगी सोचता है कि मैं पागल हो जाऊंगा, उसे बहुत घबराहट होती है और लंबी लंबी सांस लेता है। और दोस्तों, इसका दूसरा लक्षण है शरीर के बाएं भाग पर यह मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। शरीर के बाएं तरफ, चाहे हाथ में हो या पैर में हो, सिर में हो, गर्दन में हो, कहीं भी कोई समस्या हो, दर्द हो, तो उसमें actaea racemosa बहुत ही अच्छा काम करती है। इसको देने से शरीर के बाएं भाग की जितनी भी समस्याएं हैं सब ठीक हो जाती हैं। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है, इसका मरीज सोचता है कि उसे एक काला गहरा बादल उसको ढके हुए है और चारों तरफ अंधेरा है। तो ऐसे लक्षण के साथ यदि कोई बीमारी हो तो उसमें actaea racemosa देने से मरीज की ये समस्या बिल्कुल ठीक हो जाती है और उसकी बीमारी भी जो रहती है वो भी ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है, यदि महिला को तीसरे महीने में गर्भस्राव होता है तो उसमें actaea racemosa देने से उसकी ये समस्या ठीक हो जाती है, उसकी जो गर्भस्राव की समस्या है वो ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है, इसको यदि गर्भ के अंतिम दो एक महीनों में अर्थात आठवें या नौवें महीने में यदि इसका प्रयोग किया जाए तो प्रसव के समय जो दर्द होता है, जो पीड़ा होती है, वो कम हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है, यूट्रस की बीमारी में कांटा गड़ने की तरह का दर्द होता है, बहुत तेज़ दर्द होता है, तलपेट में बहुत तेज़ दर्द होता है और इसका दर्द तीर बिधने की तरह से तीर की तरह एक तरफ से दूसरी तरफ तक जाता है। तो ऐसे लक्षण में actaea racemosa देने से मरीज की ये समस्या ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है, कमर दर्द में कमर दर्द होता है, साथ में यूट्रस में बहुत तेज़ दर्द होता है, प्रसव के दर्द की तरह से दर्द होता है और मरीज को ऐसा लगता है कि उसके पेट की सभी नस नाड़ियाँ वेजाइना से बाहर निकल पड़ेंगी, तो ऐसे लक्षण में actaea racemosa देने से बहुत अच्छा लाभ होता है, मरीज की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है प्रसव के बाद जो लोकिया स्राव होता है, यानी कि जो दूषित स्राव होता है वो बंद होकर के तेज़ बुखार हो जाता है, सिर में दर्द होता है, रोगी प्रलाप बकता है, चिल्लाता है, तो ऐसे लक्षण में actaea racemosa देने से मरीज की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है प्रसव के बाद ये यूट्रस का आकार बढ़ जाता है, वो फैल जाता है, तो उसे अपने नॉर्मल पोजीशन में लाने के लिए actaea racemosa का प्रयोग किया जाता है। इससे यूट्रस धीरे धीरे अपने नॉर्मल पोजीशन में आ जाता है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है बात रोग में। बात रोग चाहे कंधा में हो, गर्दन में हो, कमर में हो, कहीं भी हो, यदि उसके साथ यूट्रस की भी कोई समस्या हो तो उसमें actaea racemosa देने से बात का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाता है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है खांसी में। खांसी आती है, खांसी आने के बाद उसके साथ में कलेजे के पास में दर्द होता है, तो ऐसे लक्षण में actaea racemosa देने से वो खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है आँख और आँख की पुतली और भौं के बीच में दर्द होता है और ये दर्द खासकर बाएं आँख के ऊपर अधिक होता है, तो ऐसे लक्षण में actaea racemosa देने से ये आँख का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाता है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है जिन लोगों को अफीम खाने की आदत है और उसकी वजह से उन्हें नींद नहीं आती है, उन्हें अनिद्रा की बीमारी है, तो उसमें actaea racemosa देने से उनकी अनिद्रा ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है बच्चों के दांत निकलने के समय ब्रेन में प्रदाह हो जाता है, दर्द हो जाता है, जिसके कारण उन्हें नींद नहीं आती है, अनिद्रा की बीमारी हो जाती है, तो उसमें actaea racemosa देने से बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिलता है। तो दोस्तों, अब हम चलते हैं इसके डोज और पोटेंसी की तरफ। इसके इसकी डोज और पोटेंसी कैसे लेना चाहिए, तो यदि हम बच्चों को दे रहे हैं तो थर्टी पोटेंसी में एक बूंद एक चम्मच पानी में डालकर सुबह दोपहर शाम तीन बार देना चाहिए। और यदि बड़ों को दे रहे हैं तो दो बूंद direct टंग पर लिया जा सकता है, इसको भी सुबह दोपहर शाम तीन बार लिया जा सकता है। तो दोस्तों, ये रहा मेरा वीडियो। मैं आशा करता हूँ कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा और यदि अच्छा लगा है तो आप अपने दोस्तों में इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि मेरे अगले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों, आगे भी मैं इसी तरह का homeopathic नॉलेजेबल video लेकर आता रहूँगा।
हमारे वीडियो पर कमेंट ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।